प्रिय दर्शकों नमस्कार, हाजिर हूं। आज हम चर्चा करेंगे सिंह लग्न की जन्म कुंडली में योगकारक ग्रह, मारक ग्रह एवं सम ग्रह के बारे में। कल हमने चर्चा की थी कर्क लग्न की जन्म कुंडली में, आज हम सिंह लग्न की जन्म कुंडली में आपको बताएंगे कि कौन सा ग्रह योगकारक होता है, कौन सा मारक होता है एवं कौन सा सम होता है। प्रिय दर्शकों, कल भी मैंने आपको बताया था, आज भी आपको बता देता हूं, हो सकता है कोई नया दर्शक जुड़ा हो। तो यदि आप योगकारक ग्रह, मारक ग्रह एवं सम ग्रह के बारे में विस्तार से जानकारी चाहते हैं तो मैंने इनसे संबंधित तीन अलग-अलग वीडियो बना रखी हैं और इस चैनल पर डाल रखी हैं। आप उन तीन वीडियो को देखिए। यदि आप उन तीन वीडियो को देखेंगे और फिर इस कार्यक्रम को देखेंगे तो आपको बड़ी आसानी से समझ में आ जाएगा कि योग कारक ग्रह होता क्या है और किस प्रकार से वो अपना फल जातक को प्रदान करता है। कभी-कभी योग कारक ग्रह अशुभ फल प्रदान करने वाले हो जाते हैं और मारक ग्रह शुभ फल देने वाले हो जाते हैं। तो प्रिय दर्शकों, कौन से ग्रह का रत्न धारण किया जाता है, किस अवस्था में किया जाता है, कैसे जन्म कुंडली में पहचाना जाता है कि कौन सा ग्रह योग कारक ग्रह है, क्योंकि जब तक हमें यह नहीं पता होगा कि जन्म कुंडली में योग कारक ग्रह कौन सा है और मारक ग्रह कौन सा है, अर्थात वो ग्रह कौन सा है जो हमें शुभ फल प्रदान करने वाला है, जो हमारे साथ खड़ा है, जो हमारे अनुकूल है, और वो ग्रह कौन सा है जो हमारे प्रतिकूल है, जो हमें अशुभ फल देने वाला है, तो फिर हम किस चीज का उपाय करेंगे। तो इसलिए हमें ये पता होना जरूरी है कि हमारी जन्म कुंडली में हमारा मित्र कौन है, हमारा शत्रु कौन है, हमारा भला करने वाला, अच्छा करने वाला कौन है, हमारा बुरा करने वाला कौन है। तो इस सब के बारे में मैंने बड़े विस्तार से उन तीनों वीडियो में बता रखा है। आप उन वीडियो को देखिए, आसानी से आपको समझ में आएगा। तो प्रिय दर्शकों, ज्यादा समय न लगाते हुए आज की जो वीडियो है वो आरंभ करते हैं। आप बोर्ड पर देख रहे हैं एक जन्म कुंडली को जिसके लगन में ही पांच नंबर राशि लिखी है, अर्थात सिंह राशि। तो इस जन्म कुंडली के जो लग्नेश हैं वो सूर्यदेव हुए। मैं आपको बता दूं, त्रिकोण के स्वामी, तो एक राशि यदि त्रिकोण में है, दूसरी राशि कहीं भी हो, तो वो ग्रह योग कारक ग्रह ही होते हैं। अब लग्न में ही पांच नंबर होने के चलते, सिंह राशि होने के चलते इस जन्म कुंडली के जो लग्नेश है वो सूर्यदेव बने। तो इस जन्म कुंडली के अति योग कारक ग्रह, सबसे शुभ ग्रह इस जन्म कुंडली के बनते हैं। अब वही बात करें पंचम भाव में, पंचम भाव में नौ नंबर राशि अर्थात धनु राशि, जिसके स्वामी बनते हैं देवगुरु बृहस्पति। अब देवगुरु बृहस्पति की जो दूसरी राशि है वो अष्टम भाव में है, जो जन्म कुंडली का खराब भाव है। लेकिन मैंने बताया कि जिस ग्रह की दो राशियां हैं, यदि एक राशि त्रिकोण में है, दूसरी दूसरी राशि कहीं भी हो, तो वो योग कारक ग्रह की गिनती में ही गिना जाएगा।
तो देवगुरु बृहस्पति भी सिंह लग्न की जन्म कुंडली में अति योग कारक ग्रह बनते हैं। अब बात करते हैं नवम भाव की। नवम भाव में एक नंबर राशि अर्थात मेष राशि, जिसके स्वामी बनते हैं मंगलदेव। अब मंगलदेव की जो दूसरी राशि है वो चतुर्थ भाव में है, तो जन्म कुंडली का अति महत्वपूर्ण भाव है, सुख का विचार जातक का यहां से किया जाता है। तो मंगलदेव नवमेश एवं चतुर्थेश होने के चलते इस जन्म कुंडली के अति योग कारक ग्रह बने। तो सिंह लग्न की जन्म कुंडली में सूर्यदेव, देवगुरु बृहस्पति एवं मंगलदेव अति योग कारक ग्रह बनते हैं। ये ग्रह जहां भी बैठेंगे, जहां जाएंगे, जहां देखेंगे, उस भाव के फल में हमेशा वृद्धि करेंगे। अब बात करें मारक ग्रह की। आप देख रहे हैं जन्म कुंडली का दूसरा भाव, दूसरा भाव मारक भाव होता है। छह नंबर राशि अर्थात कन्या राशि लिखी हुई है, जिसके स्वामी बनते हैं बुध देव। अब बुध देव की जो दूसरी राशि है वो एकादश भाव में, मिथुन राशि एकादश भाव में है। तो बुध देव दूसरे भाव के स्वामी एवं एकादश भाव के स्वामी होने के चलते और लग्नेश से शत्रुता होने के चलते इस जन्म कुंडली के अति मारक ग्रह बने। अब बात करें तीसरे भाव की। तीसरे भाव में सात नंबर राशि तुला राशि, जिसके स्वामी बनते हैं शुक्रदेव। अब शुक्रदेव की जो दूसरी राशि है वो दसम भाव में। तो प्रिय दर्शकों, शुक्रदेव की जो मूल त्रिकोण राशि है, इसके बारे में भी मैं पहले से ही आपको बता चुका हूं एक वीडियो के माध्यम से, और विस्तार से मैंने मूल त्रिकोण राशियों के बारे में जानकारी आपको दी है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो शुक्रदेव की जो मूल त्रिकोण राशि है वो तीसरे भाव में होने के चलते, वहीं लग्नेश से शत्रुता होने के चलते, अब देखिए शुक्रदेव की जो दूसरी राशि है वो दूसरे भाव में है, माफ कीजिएगा दसम भाव में है वृष राशि। अब दसम भाव भी जन्म कुंडली का अति महत्वपूर्ण भाव है, लेकिन मूल त्रिकोण राशि तीसरे भाव में होने के चलते और लग्नेश से अति शत्रुता होने के चलते शुक्रदेव भी सिंह लग्न की जन्म कुंडली में अति मारक ग्रह की श्रेणी में आते हैं। अब देखते हैं छठे भाव में। अब छठे भाव में दस नंबर राशि अर्थात मकर राशि, जिसके स्वामी बनते हैं शनिदेव। अब शनिदेव की जो दूसरी राशि है वो सप्तम भाव में है, जो जन्म कुंडली का मारक भाव कहलाता है। तो एक राशि छठे भाव में, दूसरी राशि सप्तम भाव में होने के चलते और लग्नेश से अति शत्रुता होने के चलते शनिदेव भी सिंह लग्न की जन्म कुंडली में अति मारक ग्रह की श्रेणी में आते हैं। तो प्रिय दर्शकों, बात करते हैं चंद्रदेव की। जन्म कुंडली का जो द्वादश भाव है, बुरा भाव है, व्यय का भाव है, व्यय कराने वाला होता है, लेकिन चार नंबर राशि अर्थात जिसके स्वामी बने चंद्रमा, तो चंद्रमा की लग्नेश के साथ अति मित्रता होने के चलते, अब भाव तो बुरा है, बुरे भाव का स्वामी है, लेकिन लग्नेश से अति मित्रता है, इस कारण जो चंद्रदेव है वो इस जन्म कुंडली में सम ग्रह की पदवी लेकर के बैठे हैं, न ज्यादा अच्छा फल देने वाले न ज्यादा बुरा फल देने वाले। अब बात करें राहु केतु की, तो राहु केतु के साथ भी सूर्यदेव की शत्रुता है। अब लग्नेश के साथ शत्रुता होने के चलते राहु और केतु भी सिंह लग्न की जन्म कुंडली में बहुत अच्छा फल नहीं देते। तो प्रिय दर्शकों, आपने जाना कि सिंह लग्न की जन्म कुंडली में योग कारक ग्रह कौन से होते हैं। योग कारक ग्रह सूर्यदेव, वहीं देवगुरु बृहस्पति, मंगलदेव अति योग कारक ग्रह बनते हैं। मारक ग्रह कौन से बने? बुधदेव, शुक्रदेव एवं शनिदेव अति मारक ग्रह की श्रेणी में आते हैं। और जो समग्रह है, एक ही समग्रह चंद्रमा, चंद्रमा इस जन्म कुंडली में समग्रह की पदवी लेकर के बैठे हैं, न ज्यादा अच्छा न ज्यादा बुरा। और राहु केतु भी लग्ने से शत्रुता होने के चलते बहुत अच्छा फल नहीं देते, वो अपनी प्लेसमेंट के हिसाब से शुभ और अशुभ फल देते हैं। तो प्रिय दर्शकों, मैं आपको पहले भी बता देता हूं, यदि जन्म कुंडली का योग कारक ग्रह है तो कोई जरूरी नहीं है कि वो शत प्रतिशत जातक को शुभ फल ही देगा, वो उसकी प्लेसमेंट पर निर्भर करता है। आप अपनी जन्म कुंडली को आप खोलिए, उसमें देखिए कि कौन सा ग्रह किस भाव का स्वामी है और कहां पर वो बैठ गया है। आप पता लगा सकते हैं कि कौन सा ग्रह आपको शुभ फल दे रहा है, कौन सा ग्रह आपको अशुभ फल दे रहा है। जो ग्रह अशुभ फल आपको दे रहा है उसका आप दान कीजिए, पाठ पूजा अर्चना कीजिए, और जो शुभ फल दे रहा है उसके संबंधित आप रत्न भी धारण कर सकते हैं, उसको बलवान बना सकते हैं। क्योंकि जो ग्रह शुभ फल देने वाला होता है हमें, उसको हमें बलवान बनाना चाहिए, और जो अशुभ फल देता है उसको हमें निर्बल बनाना चाहिए, उसका दान करना चाहिए। तो प्रिय दर्शकों, आज हमने जाना सिंह लग्न की जन्म कुंडली में योगकारक, मारक एवं समग्रह के बारे में। कल हम चर्चा करेंगे कन्या लग्न की जन्म कुंडली में कि कौन सा ग्रह मारक, योगकारक एवं सम होता है। तो प्रिय दर्शकों, यदि कार्यक्रम अच्छा लगा हो, यदि आपको यहां दी गई जानकारी समझ में आती हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो आप कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं, क्योंकि ये चैनल आपका अपना है। तो प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।